बैली फैट को जल्दे से रिड्यूस करने के लिए जो हैंगिंग बैली फैट होता है उसको अगर आपको रिड्यूस करना है तो दो स्टेप्स आज से ही अपने रूटीन में शामिल कर लीजें आपको सबसे पहले एक कुशन की जरुरत पड़ेगी इस तरीके से पकड़ा ज्यादा उपर नहीं उठाना बिल्कुल नीचे भी नहीं ऐसे पकड़ना है आपके जो नी है उसे थोड़ा उपर होना चाहिए अब आपको ग्या करना है हलका सापनी लेग को इस तरीके से खोलना हैं और हलका सा अपनी body को पीछे रखना है अब दोनों leg को एक साथ उठाएंगे और ऐसे cushion से touch करेंगे इस तरीके से दो बार touch करेंगे और दो बार हम पीछे की तरफ जाएंगे upper body ऐसे पीछे की तरफ ले जाएंगे और फिर वापस straight कर देंगे फिर दो बार ऐसे ही हम अपने knee से cushion को touch करने कोशिश करेंगे ऐसे और दो बार हम body को पीछे ले जाएंगे फिर आगे फिर पीछे फिर आगे ऐसे state कर देंगे तो इसी तरीके से ये step हम continue करेंगे और कम से कम 20 repetition आपने इस step के करने हैं daily